दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको मोटर स्टार्टर के कॉन्टैक्टर की फुल वायरिंग किस प्रकार बिल्कुल आसानी से करें उसी की जानकारी देंगे। ये देखिए, पहली वीडियो है यूट्यूब पे जो इतना आसानी से हम आपको समझाएंगे, तो वीडियो को ज़रूर शुरू से अंत तक देखिएगा। सबसे पहले ये देखिए, ये हमने बल्ब ऑन हो गया, ये हमने यहाँ पे बल्ब लगाया। यहाँ पे आप समर्सिबल मोटर भी लगा सकते हो। मतलब अगर आपने ये वायरिंग सीख ली तो आप कभी भी motor starter, single phase motor starter की जो कॉन्टैक्टर वायरिंग है उसमें आप कभी भी है जो आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। तो इसकी वायरिंग करने के लिए सबसे पहले हमें एक कॉन्टैक्टर चाहिए, किसी प्रकार का हो सकता है, हो सकता है उसमें दो पॉइंट हो, हो सकता है चार पॉइंट हो। और दो इसकी ये रिले की तारें रहती हैं, जो इसमें कॉयल रहती है उसकी तार रहती है। और उसके बाद चार हमारे पास ये तार हैं, दो अलग अलग कलर की। और उसके बाद हमारे पास ये दो पुश बटन हैं, एक ग्रीन है और एक रेड है। और इन पुश बटनों में दो दो पॉइंट होते हैं। इसकी वायरिंग आपको इस प्रकार कर लेनी है। ये देखिए, हमने ग्रीन बटन के एक पॉइंट पे ये तार लगा दिया, उसके बाद में ग्रीन और रेड का एक पॉइंट आपस में जोड़ दिया, उसके बाद में रेड का एक पॉइंट में हमने दूसरे पॉइंट में एक तार लगा दिया। अब हमें सबसे पहले क्या करना है, ये एक कॉयल की कोई भी तार लेनी है और इस तरफ दे देनी है यहाँ पे, और इसी के साथ हमने एक ब्लैक तार है जो यहाँ पे लगा देनी है। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे एक ब्लैक तार लगा दिया। अब इसके सामने हमने दूसरी ब्लैक तार है जो ये लगा देनी है यहाँ पे। तो ये देखिए, हमारा न्यूट्रल का कनेक्शन हो गया, मतलब ये न्यूट्रल का इनपुट है और ये न्यूट्रल का आउटपुट है। अब हम फेस का कनेक्शन करेंगे। तो सबसे पहले तो हमें एक नीली तार यहाँ पे लगा देनी है और एक नीली तार यहाँ पे लगा देनी है। तो दोस्तों ये देखिए, हमारा फेस भी इस तरफ है, दोनों तरफ लग गया है। ये देखिए, अब हमें इस बटन का कनेक्शन करना है। ये देखिए, ये हमारा आउटपुट साइड है, मतलब रिले का ऊपर तरफ है, और ये इनपुट साइड है, जिस तरफ ये तार लगी है ना कॉयल वाली, ये हमारा इनपुट साइड है। तो हमें रेड रेड बटन का जो एक सिरे में जो तार लगी है, ये देखिए इस प्रकार समझ लीजिए, ये जो तार लगी है ये हमने यहाँ पे दे देनी है। यहाँ पे फेस हमारा आउटपुट है, तो हमें यहाँ पे कस देनी है इसे। और अब देखिए, अब हमारे ग्रीन बटन का एक जो तार ये वाला बचा हुआ है, तो इसे हमने यहाँ पे हमारा फेस इनपुट होता है यहाँ पे लगा देना है और इसे टाइट कर देना है। तो ये अभी हमारा इस प्रकार ये वायरिंग हुआ है। ये देखिए, इस प्रकार हमने जो ग्रीन बटन का एक तार है वो इनपुट पे दे दिया है, और जो रेड बटन का दूसरा तार है वो आउटपुट पे दे दिया है फेस के। और रेड और ग्रीन के दो, दोनों पॉइंटों को एक जो बचे पॉइंट हैं उनको आपस में मिला दिया है। अब हमारे पास ये एक तार बचा है, ये एक तार हमें जो कॉयल का तार है, इस रिले की कॉयल का तार है, इससे हमने ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हमने ये पीला वाला तार लगाया ना, दोनों पॉइंट ग्रीन और रेड के शॉर्ट किए हैं, उस उसके साथ इसे जोड़ देना है। चाहे तो काट के यहाँ जोड़ दीजिए, चाहे इसे यहाँ जोड़ दीजिए, और चाहे इसे यहाँ जोड़ दीजिए। तो हम इसे यहाँ जोड़ लेते हैं।
तो दोस्तों ये देखिए हमने इस तार को यहाँ लगा दिया है। अब हमारा ये कॉन्टैक्टर का वायरिंग है जो बिल्कुल ओके हो गया है। ये हमारा इनपुट है न्यूट्रल फेस जो हम यहाँ लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे लगा दिया है। ये हमारा न्यूट्रल फेस हमारा इनपुट हो गया। अब हम इसे कॉन्टैक्टर को ऑन करेंगे। ये देखिए ऑन हो गया। अब ऑफ करेंगे। अब यहाँ तो आप बल्ब भी लगा सकते हो, लेकिन अगर आपको समर्सिबल मोटर यहाँ पे लगाना है तो समर्सिबल मोटर की नीली तार मतलब ब्लू तार इस ब्लू तार से जोड़ दो और उसकी रेड तार है जो समर्सिबल की वो इस रेड ब्लैक तार से जोड़ दो, और जो येलो तार बची है उस पर आप कैपेसिटर लगा दो। कैपेसिटर की एक तार येलो तार के साथ लगा दो और कैपेसिटर की दूसरी बची तार इसे यहाँ पे इस ब्लैक तार के साथ लगा दो। तो अगर आप इस कॉन्टैक्टर पे वोल्ट मीटर और एम्पेयर मीटर लगाना चाहते हैं तो जो एम्पेयर मीटर की जो दो पॉइंट हैं उसे इस तार को यहाँ से काटिए और इसके बीच में एम्पेयर मीटर की एक पॉइंट पे इस वाला तरफ वाला तार लगा दीजिए और दूसरे तरफ यहाँ ये वाला बचा हुआ दूसरे तरफ। और उसके बाद अगर आप इसे वोल्ट मीटर लगाना चाहते हैं तो वोल्ट मीटर की दोनों तार आप यहाँ पे लगा दो आउटपुट पे यहाँ पे। मतलब उससे क्या होगा, जब आप ऑन करोगे तभी ये वोल्ट मीटर ऑन करेगा। अगर आप वोल्ट मीटर की तार यहाँ पे लगा सकते हो तो आपका वोल्ट मीटर हमेशा ऑन रहेगा। इंडिकेटर की तार भी आप यहाँ पे लगा सकते हो। मतलब पूरा स्टार्टर का सिर्फ जो मेन काम रहता है वो इसी वायरिंग का रहता है, बाकी वायरिंग आप खुद कर सकते हो। और धीरे धीरे हम उसकी भी वीडियो अपने चैनल पे डालेंगे। तो ये देखिए हमने बल्ब ऑन कर दिया। इस कॉन्टैक्टर का सबसे ज़्यादा फ़ायदा ये होता है कि अगर हमारी लाइट कट जाए ग्रिड से और अगर दोबारा लाइट आएगी तो दोबारा हमारी मोटर इससे ऑन नहीं होगी जब तक हम दोबारा ऑन नहीं करेंगे। ये देखिए, और इस कॉन्टैक्टर से आप किसी प्रकार का स्टार्टर रिपेयर कर सकते हो। ऐसी वीडियो यूट्यूब पे पहले नहीं है। अगर आपको अच्छी लगी तो एक लाइक तो बनता है, ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें भाइयों। इतना अच्छा जानकारी कोई नहीं देता, बड़ी मेहनत से वीडियो बनाए हैं तो ज़रूर चैनल को लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दबा के सब्सक्राइब कीजिए। उसके बाद में घंटी वाला बटन दबाइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.